Hi friends and welcome back to my channel study with MSA. तो आज हम जिस स्टोरी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसकी समरी आज हम देखने वाले हैं, उसका टाइटल है The Last Show, जो लिखी गई थी Paul Zacharia के द्वारा। और ये जो हमारी स्टोरी है वो ओरिजिनली मलयालम में लिखी गई थी और इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन गीता कृष्णन कट्टी के द्वारा किया गया था। और राइटर के बारे में कुछ डिटेल्स देखें तो हमारे जो राइटर है Paul Zacharia, उनका जन्म 5 जून 1945 में केरला में हुआ था और अभी उनकी उम्र 77 साल की है। और जैसे कि आगे बताया गया कि वो मलयालम लिटरेचर के राइटर हैं, यानी कि मलयालम साहित्य के राइटर हैं वो। तो ये जो हमारी स्टोरी है वो लेखक के बारे में है, यानी कि जो लेखक होते हैं वो थिएटर में मूवी देखने के लिए जाते हैं और वहाँ वो स्टोरी के प्लॉट को यानी कि मूवी को बहुत ही बारीकी से एनालाइज करते हैं। और मूवी की स्टोरी कुछ इस तरह से कुछ इस तरह से थी कि मूवी में जो हीरोइन होती है वो पॉइज़न ले लेती है, यानी कि जहर पी लेती है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि जो नायक है इस मूवी का, जो हीरो है, उसने उसे छोड़ दिया है, यानी कि हीरो ने हीरोइन को छोड़ दिया है। पर दरअस दरअसल में जो हीरो है वो जानबूझकर उससे दूर हो जाता है और हीरोइन के लिए अपने प्यार को छुपाता है, क्योंकि उसे पता चला होता है, यानी कि हीरो को पता चला होता है कि उसे अपने आप को ब्लड कैंसर है। और जो नायक है वो नायक के बारे में कुछ डिटेल्स इस तरह से थी कि नायक है वो पहले बहुत गरीब था और वो एक सिंगर बनना चाहता था और नायिका एक अच्छे घराने से थी, यानी कि रिच थी, मालदार थी। तो उसने यानी हीरोइन ने हीरो को कामयाबी हासिल करने की करने के लिए यानी कि उसे एक अच्छा सिंगर बनाने में सहायता की थी। यानी अब जो हीरो होता है वो नायिका को कुछ रिस्पॉन्स नहीं दे दे रहा था, यानी कि कुछ भाव नहीं दे रहा था, इसलिए उसे यानी कि हीरो हीरोइन को अपने पिता की बात मानकर किसी और के साथ शादी करने के लिए हाँ करनी पड़ी। और जिस लड़के के साथ उसकी शादी फिक्स होती है वो एक डॉक्टर होता है और ये वही डॉक्टर है जिसने हीरो को हीरो के कैंसर का निदान किया था, यानी कि हीरो को जहाँ से पता चला था कि मुझे कैंसर है वो इसी डॉक्टर ने बताया था, पर हीरोइन इस बात से अनजान थी। और जो ये डॉक्टर है वो मदुराई में रहता है और हीरो हीरोइन मद्रास के रहने वाले हैं। एक बार जब हीरो एक कॉन्सर्ट के लिए मदुराई गया था तब उसे अपनी इस बीमारी के बारे में पता चला था, यानी कि इस बीमारी के बारे में उसे जानकारी हुई थी। अब जो ये डॉक्टर है वो अपनी सगाई, अपनी एंगेजमेंट के लिए मद्रास आता है और इत्तेफाक से उसकी मुलाकात हीरो से हो जाती है और वो हीरो का परिचय हीरोइन और उसके पिता से कराता है, क्योंकि जो डॉक्टर है उसको अपने पेशेंट यानी अपने दर्दी और अपने फियांसे के बीच जो कुछ भी हुआ था उसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं थी। यहाँ पे हमारे जो लेखक हैं या वो शौक हो जाते हैं, यानी कि वो एक एक, एक तरह से सोच में पड़ जाते हैं कि भाई ये क्या हो गया। फिर वो बाद में सोचते हैं कि चलो जो भी हुआ, लेकिन फाइनली हीरोइन को हकीकत के बारे में पता चल गया।
पर इसके बाद कुछ ऐसा होता है कि हीरोइन एक कमरे में पॉइज़न ले लेती है और जब डॉक्टर यानी कि फियांसे था उसका हीरोइन का, उसको इसके बारे में पता चलता है तो वो कमरे की तरफ दौड़ा चला आता है और हीरो जो अपनी आखिरी साँसें ले रहा था, अपनी ज़िंदगी की आखिरी घड़ियों में भी जब ये इन्फॉर्मेशन इस न्यूज़ को वो सुनता है, तब वो जैसे तैसे करके उस कमरे की तरफ दौड़ा चला आता है और जो हीरोइन कमरे में बंद होती है वो दरवाजे की तरफ जाती है, जैसे तैसे करके दरवाजे की तरफ पहुँचती है और दरवाजे को खोलती है। वो हीरो को यानी कि अपने प्रेमी को थोड़ी देर के लिए देखती है और वहीं पर नीचे गिर जाती है। और हीरो भी वहाँ दरवाजे के पास नीचे गिर जाता है और हीरोइन की साइड में ही, हीरोइन के बिल्कुल पास में ही अपना दम तोड़ देता है। और ये जो पूरी घटना होती है कि ये दोनों दरवाज़ा ओपन होता है, फिर ये दोनों आसपास में गिरते हैं और जान दे देते हैं। ये घटना होती है उससे ठीक पहले, यानी कि उनकी मौत से ठीक पहले हीरोइन अपने साइड में गिरे हुए हीरो को देखती है और उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट आ जाती है, यानी कि स्माइल आ जाती है। ये सीन देखकर हमारे जो राइटर होते हैं वो अंदर से कांप जाते हैं और उन, उन्हें बहुत से ख़यालात आने लगते हैं। वो सोचते हैं कि अभी भी बहुत सी पॉसिबिलिटीज़ है, बहुत सी संभावनाएँ हैं कि जिससे इस मूवी की हैप्पी एंडिंग आ सकती है। लेखक को लगता है कि हीरोइन का फियांसे एक डॉक्टर है और एक चरित्रवान इंसान है, यानी कि अच्छा इंसान है, वो इन दोनों को बचा सकता था। उसके बाद हीरो हीरोइन उसका आभार व्यक्त करके, उसे thank you कहकर या तो कृतज्ञता व्यक्त करके वहाँ से अपने जीवन का एक नया चैप्टर स्टार्ट कर सकते थे। लेखक के मन में ये सब ख़यालात हीरोइन की स्माइल की चमक से उत्पन्न हुए थे। यानी कि अंत में जब हीरोइन की स्माइल को वो देखते हैं तब उन्हें लग ऐसे ख़यालात उत्पन्न होते हैं कि इसके अंदर ऐसे ऐसी संभावनाएँ अभी भी मौजूद है कि जिससे इसका अंत ट्रेजिक नहीं परंतु हैप्पी एंड आ सकता था। पर दरअसल जो स्टोरी में हुआ, जो मूवी में हुआ, वो उनके ख़यालात से बिल्कुल ही विपरीत था। हीरो हीरोइन दोनों शाख से टूटे हुए पत्तों की तरह, यानी पेड़ से टूटे हुए पत्तों की तरह धीरे धीरे नीचे गिरे और उनकी मौत हो गई, उन्होंने दम तोड़ दिया। उसका फियांसे और बाकी सब लोग वहीं आसपास में खड़े उन्हें देखते रहे और हीरो हीरोइन भी वहीं नीचे गिर गए और सब कुछ भी, और वो सब कुछ भी ना कर पाए, यानी कि आसपास में जो लोग खड़े थे वो कुछ भी ना कर पाए और उन, उनकी मौत हो गई। मूवी की एंडिंग होते ही सभी लोग, यानी कि जो लोग थिएटर में मूवी देखने के लिए आए थे, वो सब धीरे धीरे थिएटर में से बाहर चले गए। पर जो हमारे लेखक है वो प्रोजेक्शन रूम की तरफ गए। वहाँ जाकर उन्होंने दरवाजे को खोला और देखा कि जो प्रोजेक्ट प्रोजेक्शनिस्ट था वो रील्स को समेट रहा था। लेखक ने उनसे, यानी कि उस प्रोजेक्शनिस्ट से कहा कि हीरो और हीरोइन के लिए यहाँ पर बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़, बहुत सी संभावनाएँ थी कि जिसके ज़रिए इनके जीवन को एक नया मोड़ दिया जा सकता था।
उस वक्त प्रोजेक्शनिस्ट ने रील्स को समेट कर एक गोल डिब्बे में रख दिया, एक गोल बॉक्स में रख दी। लेखक ने फिर से कहा कि क्या हम कल से इस मूवी की शुरुआत हीरोइन की स्माइल से नहीं कर सकते? और जो पॉसिबिलिटीज़ है, जो संभावना इसमें रह ली है, जो संभावना इसमें रही हुई है, उस पर काम नहीं कर सकते? या तो रील्स को थोड़ी और पीछे ले जाकर थोड़े और चेंजेस, बदलाव इसमें हम नहीं कर सकते? जैसे कि, यानी कि लेखक उसे फिर एग्जाम्पल देता है, जैसे कि हीरो अगर मदुराई ना जाए। फिर लेखक फिर से उस प्रोजेक्शनिस्ट से कहता है कि चलिए इस बॉक्स को हम ओपन करते हैं और देखते हैं कि क्या हो सकता है। लेखक प्रोजेक्शनिस्ट के सामने बहुत से ऑप्शंस रखता है। उन्हें लगता है कि इस मूवी को बहुत सी दिशाओं में मोड़ा जा सकता है, यानी कि इसकी ट्रे ट्रेजिक एंडिंग न करते हुए और भी कई सारी संभावनाएँ जिसके ज़रिए उसकी ट्रेजिक एंडिंग को टाला जा सकता है। हीरोइन की जो अंतिम स्माइल थी वो उन्हें अंदर ही अंदर से सता रही थी। उन्हें लगता है कि एक नई ज़िंदगी, एक न्यू लाइफ यहाँ से मोड़ ले सकती है। फिर मूवी में ऐसा क्यों नहीं हुआ? वो फिर प्रोजेक्शनिस्ट से पूछता है कि क्या आप इसमें मेरी कुछ मदद नहीं कर सकते? और तब वो प्रोजेक्शनिस्ट होता है, वो उन्हें कहता है कि this was the last show my friend, यानी कि ये आ, ये जो शो था वो आखिरी शो था और ये बॉक्स जो रील्स के बॉक्स है वो यहाँ से यानी कि इस शहर से कल रवाना हो जाएँगे। उसके बाद उसने आखिरी रील केस को एक बड़े बॉक्स में रख के उसे बंद कर दिया। उसके बाद उसने प्रोजेक्टर के सामने एक छोटा सा हॉल, एक छोटी सी खिड़की समान जो हॉल था, वहाँ से सिनेमा हॉल में टॉर्च लगाई। लेखक ने उसके कंधे पर से होकर जो सिल्वर स्क्रीन थी उसको देखने के लिए झांकने लगे, पर वहाँ पर अंधेरा बहुत ज़्यादा होने की वजह से और टॉर्च के डिम लाइट में उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दिया। उसके बाद उस प्रोजेक्शनिस्ट ने टॉर्च को बंद किया और दूसरी एक छोटी वाली खिड़की को खोला और वहाँ से प्रकाश की किरणें अंदर आई और सिनेमा हॉल की छत पर ऐसे छा गई जैसे कि अंधेरी रात में आसमान में तारे जा तारे छा जाते हैं। उसके बाद वो दो वो दोनों उस प्रकाश को थोड़ी देर के लिए देखते रहे और उसके बाद उस प्रोजेक्शनिस्ट ने कहा कि अगर यहाँ चाँद भी होता तो। तब लेखक ने कहा कि हमें बादलों को भी ज़रूरत है। तब प्रोजेक्शनिस्ट ने कहा कि हाँ सही है, दैट्स राइट, और हवा की और प्रकाश की किरणों की भी, और साथ ही साथ सूर्योदय और सूर्यास्त की संभावनाओं की भी। और इतना कहने के बाद उसने यानी कि उस प्रोजेक्शनिस्ट ने खिड़कियों को बंद कर दिया। उसमें लेखक ने थोड़ा अपना ऐड किया कि शाम के वक्त अपने घोंसलों की तरफ वापस जा रहे पक्षियों की भी हमें ज़रूरत है।
अंत में लेखक कहते हैं कि जब रात के अंधेरे में मैं सीढ़ियाँ उतर रहा था, यानी कि प्रोजेक्शन रूम में से वो सीढ़ियाँ उतर रहे थे, या रात के अंधेरे में जब मैं सीढ़ियाँ उतर रहा था, तब मैंने, यानी कि लेखक ने दूर आसमान में क्षितिज पर फैली हुई चंद्रोदय की निशानियों को, चंद्रोदय के चिन्हों को देखा। यह नज़ारा ऐसे लग रहा था जैसे कि अग्नि के अदृश्य किसी गड्ढे में से चमक निकल रही हो। और यहाँ पे हमारी स्टोरी एंड हो जाती है। कहानी की समरी को देखते हुए उसकी थीम देखी जाए अगर तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो our life is in our hand, यानी कि only our life is in our hand, यानी कि सिर्फ हमारी हमारी ज़िंदगी हमारे हाथों में है। यानी कि अगर हम हमारी ज़िंदगी में कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी और की ज़िंदगी में अगर हम बदलाव लाना चाहते हैं तो उसकी पॉसिबिलिटीज़ बहुत ही ज़्यादा कम है। और दूसरी थीम देखी जाए तो ट्रेजेडी और कॉमेडी एक सिक्के के दो पहलू हैं। हर बार हर किसी का जी, जीवन एक समान नहीं हो सकता, इसलिए हर बार हैप्पी एंडिंग हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। जिस तरह कपिल शर्मा शो में किसी ने कहा था कि अगर सब कुछ मिल जाएगा ज़िंदगी में तो तमन्ना किसकी करोगे, कुछ अधूरी ख्वाहिशें तो ज़िंदगी जीने का मज़ा देती है। और आखिर में दूसरी एक थीम देखी जाए तो वो है डेथ, यानी कि every soul has to taste death, यानी कि मृत्यु का आज तक कोई टाल सका नहीं है। तो ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आने वाली वीडियो तक good bye and take care.